Tipu Sultan का जादू का डिब्बा, एक रहस्य। मैसूर के शासक Tipoo Sultan जब भी बाहर जाते थे, वे हमेशा एक छोटा सा सोने का डिब्बा साथ रखते थे। box की ऊंचाई और चौड़ाई 5.5 सेमी थी। डिब्बे के अंदर क्या है किसी को पता नहीं चल रहा था। यहाँ तक कि बक्सा रखने का मकसद भी स्पष्ट नहीं हो सका। सोने का डिब्बा बीस भुजाओं वाला था। प्रत्येक तरफ अरबी अंकों के साथ उत्कीर्ण किया गया था। इसके अलावा box में नाजुक टिका था और पकड़ था। इस कड़ी में हम box के दो चरणों पर प्रकाश डालेंगे। एक तो यह डिब्बा England कैसे पहुंचा और कितनी बार अलग अलग लोगों को बेचा गया। दूसरे, box का उद्देश्य और उपयोगिता आज तक ओपिया, अमेरिकियों और भारतीय शोधकर्ताओं के लिए एक रहस्य बना हुआ है। Sultan ने box कब और क्यों बनवाया? क्या बक्सा किसी और जगह से मंगवाया गया था? Magic box का मकसद आज भी इतिहासकारों और शोधकर्ताओं के लिए पहेली बना हुआ है। संख्याओं का क्रम, कार्यप्रणाली अनुत्तरित रहती है। हालांकि कुछ इतिहासकारों का निष्कर्ष है कि वे अरबी alphanumeric code के समान हैं, जिन्हें Abjad के नाम से जाना जाता है। कुछ शोधकर्ताओं का मानना है कि यह नक्शबंदी हो सकती है। Abjad तकनीकी और आध्यात्मिक उद्देश्यों के लिए भारतीय उपमहाद्वीप में सूफियों द्वारा उपयोग की जाने वाली पारंपरिक धार्मिक संख्यात्मक प्रणाली है। box पर उत्कीर्ण अंक 11, 20, 21, 31, 41, 51, 61, 71, 81, 91, 101, 201, 202, 301, 401, 501, 601, 701, 801 और 901 हैं। हालांकि इस अनोखे और असाधारण box का सही उद्देश्य एक रहस्य बना हुआ है। सिर्फ इसलिए कि यूरोपियन box के रहस्य को नहीं सुलझा सके, उन्होंने इसे Magic box का नाम दिया। चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान हालांकि Tipoo Sultan बुरी तरह से घायल हो गए, फिर भी वह अपराजेय थे। एक अज्ञात British सैनिक ने Tipu की बेल्ट से सोने का बकल छीनने की कोशिश की। जब Tipu ने जवाबी हमला किया तो सिपाही ने उनके सिर में गोली मार दी। उस समय British अधिकारी और सैनिक इस बात से अनजान थे कि Tipu कौन है। Tipu की मृत्यु के कुछ ही मिनटों के भीतर British सैनिकों ने उनके शरीर से गहने और कीमती सामान निकाल दिए। रात के करीब 10 बजे British कमांडिंग फोर्स ने Tipu के शव की शिनाख्त की। उन पर कोई आभूषण नहीं थे। उनके बांग पर केवल एक ही ताबीज बची थी। अंग्रेज Srirangapatna में लाशों की गिनती नहीं कर सके, लेकिन संपत्ति की गिनती कर पाए। Tipu की संपत्ति एक मिलियन पाउंड से अधिक की थी।
इसमें सोने के सिक्के, हथियार, कवच, फर्नीचर, बढ़िया कपड़े और गहने शामिल थे। व्यक्तिगत क्षमता में British सेना द्वारा की गई लूट को व्यक्तिगत संग्रह के रूप में बेहिसाब चला गया है। बड़ी दिलचस्पी की बात यह है कि खुद जुटाई गई वस्तुओं की सूची 2012 में नीलाम की गई। Tipu से Magic box किसने चुराया यह अज्ञात है। डिब्बा East India Company के जनरल रॉबर्ट बेल के पास पहुंचा। उन्होंने इसे अपने मित्र सर चार्ल्स हॉपकिंसन को दिया। सर चार्ल्स ने यह डिब्बा अपने भतीजे हैंस विलियम सोथबी को दिया। उनकी पत्नी शार्लोट कोर्निश ने अपने दूसरे पति इनग्राम बायवाटर को box दिया। इनग्राम ने इसे 1914 में रॉबर्ट बेल के परपोते चार्ल्स फ्रांसिस बेल को उपहार में दिया था। उसके बाद ऐसा लगता है कि इसे कई बार बेचा गया है। 2005 में इसे सोथबी के माध्यम से बेचा गया था। 2019 में फिर से इसे एक अज्ञात फेसलेस फोन खरीदार को $495,000 में बेचा गया था। अगर आपको यह एपिसोड दिलचस्प लगे तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें। भारतीय इतिहास के भूले हुए और अनकहे पलों के बारे में अधिक जानने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें।